दूध बढ़ाने का सबसे सस्ता और आसान तरीका, नहीं तो पशुओं का दूध कम होगा और नए पशुओं की भूख कम होगी। क्योंकि बहुत इस तरह के जो डेयरी फार्मिंग वाले हैं उनकी ये समस्या रहती है कि हमारे पशु में दूध की मात्रा कम हो गई है, तो आप कैसे आप अपने पशु में दूध की मात्रा को आसानी से बढ़ा सकते हैं। साथ साथ में दूध भी बढ़ेगा तो उसके साथ साथ आपके पशु में जिस प्रकार से भूख भी कम नहीं होगी, यानी भूख भी बढ़ती रहेगी और पशु में दूध की मात्रा भी बढ़ती रहेगी। साथ में पशु में किसी भी तरह का कोई भी साइड इफेक्ट देखने को नहीं मिलेगा। क्या देना चाहिए, किस तरीके से आपको क्या खिलाना चाहिए, आज की वीडियो के अंदर मैं पूरी डिटेल से बताऊंगा। रही बात जो ये तरीका है, यदि आप जो गर्मी यदि बहुत ज़्यादा पड़ रही है, गर्मी के मौसम में भी यदि आप अपना रहे हैं तो बहुत अच्छा रिजल्ट आपके पशु में मिलेगा। इसी तरह से यदि अदर मौसम है, जिस प्रकार से तेज़ सर्दी या तेज़ बारिश का मौसम है, उस स्थिति में भी यदि पशु में दूध की मात्रा कम हो जाती है तो वहाँ पर भी आप उनका उपयोग आप अपने पशु में कर सकते हैं। कहने का मतलब है किसी भी वेदर में करेंगे तो सबसे अच्छा रिजल्ट मिलेगा और गर्मियों में तो आपको और भी अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। वीडियो जरूर लंबी होगी लेकिन स्किप करिए मत देखना, पूरा देखना। इस चैनल पर अभी नए आए हैं या पहली बार जुड़े हैं तो पहली बार चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन और ऑल वाला बटन दबाएं। आपको पता है कि इस चैनल पर सही, सटीक और साइंटिफिक मेथड से आपको जानकारी दी जाती है ताकि आपके पशुओं में किसी भी तरह की कोई भी दिक्कत देखने को न मिले। देखो, सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि यदि आपके पशु में जिस प्रकार से वेदर चेंज होता है या ऋतु चेंज होती है, जिस प्रकार से सर्दी गई अब गर्मी आई है, उसकी वजह से कई बार क्या होता है, जैसे ही वेदर चेंज होता है या एनवायरनमेंट चेंज होता है या आहार चेंज करते हैं, इस तरह से जैसे वेदर चेंज होता है उसी समय यदि आहार भी उन पशुओं का चेंज हो जाता है, जिसकी वजह से भी पशु का एक तो डाइजेशन गड़बड़ा जाता है, साथ साथ में पशु खाना पीना भी कम कर देता है, पशु सुस्त हो जाता है और पशु स्ट्रेस में चला जाता है, तनाव में चला जाता है। आप तनाव में चला जाता है तो उस स्थिति में भी आपको बेटर रिजल्ट देखने को मिलता है। या यदि जिन पशु में दूध की मात्रा नहीं बढ़ पा रही है, जो पशु आप जिस प्रकार से एक स्थान से दूसरे स्थान पर लेकर गए, उदाहरण के तौर पर यदि आपने पशु राजस्थान से खरीदा और महाराष्ट्र लेके गए या बंगाल लेके गए या आप यूपी एमपी लेके गए, लेकिन वहाँ पर ले जाने के बाद में आपके पशु ने एक तो खाना पीना कम कर दिया, वह हो गया, सुस्त हो गया, साथ में आपके पशु में दूध की मात्रा है वह जो डाउन होती जा रही है, साथ में पशु कमज़ोर होता जा रहा है, तो उस तरह के केस में भी यदि आप उपयोग करते हैं तो सबसे ज़्यादा अच्छा बेनिफिट आपके पशु में देखने को मिलता है। आपके पशु के लिए एक रामबाण है यदि आप अपने पशु में उपयोग करते हैं तो। देखो, सबसे पहले तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि एक तो समय समय पर डिवर्मिंग, देखो हर टॉपिक आता है उसके अंदर मैं ये बताता ही हूँ ताकि कोई नए जो जुड़ते हैं उन्हें प्रॉपर नॉलेज मिले। तो डिवर्मिंग यानी पेट के कीड़े मारने की दवा उस पशु को दे देनी चाहिए। तीन महीने में यदि नहीं दिए तो वापस आप दें और फिर आप उनका जो भी मैं बता रहा हूँ उनका उपयोग आप अपने पशु में करवाना चाहिए।
इसी के साथ साथ यदि पशु में दूध नहीं बढ़ने के कारण एक हीट स्ट्रेस है, हीट स्ट्रोक भी है, जिसकी वजह से यदि आपके पशु में जिस प्रकार से या जिस प्रकार से अदर जो आप ट्रांसपोर्ट का काम करते हैं उसकी वजह से पशु स्ट्रेस में आए, एनवायरमेंटल स्ट्रेस या कोई भी दाना चारा खिला रहे हैं उसकी वजह से भी कई बार दिखते हैं, तो इन सभी समस्याओं का समाधान जो मैं बता रहा हूँ उससे हो जाएगा। तो इसके लिए आपको सबसे पहले एक उपयोग करनी है। यदि आप अपने पशु में दूध की मात्रा को कम नहीं होने देना है, गर्मी हो चाहे किसी भी तरह के वैसे मौसम में, तो एक केरस का आता है डोजलीव फोर्ट, जो आपको स्क्रीन पर दिख रही है, डोजलीव फोर्ट लिक्विड आती है, उसका उपयोग आप अपने पशु में करवाना ही करवाना है। इस तरह के मौसम में तो ये आपके पशु के लिए एक रामबाण है। ये क्या करती है कि आपके पशु में एक तो दूध की मात्रा को कम नहीं होने देती है, साथ साथ में पशु की भूख को कम नहीं होने देती है। पशु की भूख की मात्रा कम नहीं होगी, साथ में पशु प्रॉपर खाएगा और पशु को स्ट्रेस में जाने से रोकती है। जो पशु स्ट्रेस व तनाव में रहता है, जो पशु कम जुगाली करता है, या जो पशु जिस प्रकार से बांट या दाना मिश्रण नहीं खाता है, या सूखा चारा या हरा चारा कम खाता है, या जुगाली कम करता है, उन सभी में आपके पशु के लिए ये डोजली फोर्ट है, वह आपके पशु के लिए एक रामबाण लिक्विड है। कोई भी नुकसान नहीं करती है, चाहे आपका पशु प्रेग्नेंट हो या ताज़ा ब्याई हुई गाय भैंस हो, दोनों में आप उपयोग कर सकते हैं। सबसे अच्छा और बेस्ट रिजल्ट आपके पशु में देखने को मिलेगा। यदि आप अपने पशु में इस तरह की दिक्कत हो गई है तो ला करके ज़रूर अपने पशु को दें। अब पर डे के हिसाब से आप अपने पशु को 50 एम एल से लेकर के 100 एम एल पर डे आप अपने पशु को दे सकते हैं। जिन पशु का बॉडी वेट ज़्यादा है तो उन्हें 50 एम एल सुबह, 50 एम एल शाम, जिनका बॉडी वेट कम है उन्हें 50 एम एल पर डे के हिसाब से उन पशुओं को लगातार 10 दिन, कम से कम 10 दिन उस पशु को पिलानी है, या 5 से 10 दिन, कम से कम 5 दिन, ज़्यादा से ज़्यादा 10 दिन। इसके बीच बीच में आपके पशु में इस तरह की दिक्कतें हैं, उन सभी का कंट्रोल पशु में हो जाएगा। लेकिन एक और बताना चाहता हूं कि इसके साथ आप जो ये डोजली फोर्ट दे रहे हैं, इसके साथ आप अपने पशु में थोड़ी गुड़ की मात्रा ज़रूर देनी है। जैसे यदि गर्मियों का मौसम है तो उस स्थिति में आप उन्हें 100 ग्राम गुड़ पहले पानी में भिगो लेना है। जिस प्रकार से सुबह का भिगोया हुआ पानी में आपको शाम को देना है, शाम को आपको उसका पानी है गुड़ में डाल, जिस प्रकार से ठंडे पानी में आप उसको गुड़ की डली को डाल दिया, वह पिघल जाएगी, पानी बन जाएगा, तो वह सुबह आप उस पशु को बांट या दाना में दे सकते हैं। कोई भी नुकसान आपके पशु में नहीं करेगा। सबसे बेस्ट रिजल्ट आपके पशु में देखने को मिलेगा। यदि आप अपने पशु में अच्छा रिजल्ट लेना चाहते हैं, दूध की मात्रा भी कम ना हो और पशु की भूख भी कम ना हो, तो आपको जो मैंने डोजली फोर्ट, एक आप अपने से गुड़ जो मैंने आपको बताया कि ठंडे पानी में भिगो करके और फिर आप अपने पशु को बांट या दाना मिश्रण है दे रहे हैं, या जो भी आप ये लिक्विड दे रहे हैं उसके साथ मिक्स करके पशु को खिलाया जा सकता है। चाहे आपका पशु प्रेग्नेंट हो, नॉन हो, सभी तरह के पशुओं के लिए सेफ है, क्योंकि इसके अंदर पर्याप्त मात्रा में जो एलिमेंट्स, विटामिन्स मिली हुई होती हैं।
इसी के साथ साथ यदि आपको और भी अच्छा रिजल्ट लेना है तो आप ज़्यादातर तो क्या है कि इससे ही बेटर रिजल्ट मिल जाता है। और यदि आपको अच्छा रिजल्ट लेना है ताकि आपके पशु में डिहाइड्रेशन का शिकार न हो, जिस प्रकार से अब ज़्यादा गर्मियाँ पड़ रही हैं, गर्मियों के मौसम में यदि आप ले रहे हैं तो उसके साथ एक चीज़ और ऐड कर देनी है। सर्दियों में आप इस इससे भी काम चला सकते हैं, जिससे गर्मियाँ हो रही हैं तो इसमें कई बार पशु डिहाइड्रेशन का शिकार हो सकता है, शरीर में पानी की ग्लूकोज की कमी, ब्लड में ग्लूकोज का लेवल डाउन हो सकता है, जिसकी वजह से एनर्जी का डाउन होना, उसको बूस्ट करने के लिए आप जो एक नेचुरल की गुल का बूस्ट आती है उसका उपयोग आप अपने पशु में करा सकते हैं। सबसे अच्छा रिजल्ट आपके पशु में देखने को मिलेगा। ये गुल का बूस्ट जो नेचुरल की है बिना किसी साइड इफेक्ट के, तो ये 200 ml, कहने का मतलब है कि ये 200 ml पर डे लगातार 5 दिन कंटिन्यूटी आप अपने पशु को दे दें। जो पशु दूध कम कर रहा है या भूख कम लग गई है, अदर कोई दिक्कत हो गई है या किसी तरह की गर्मी की चपेट में आ गया है, सभी तरह के, या यदि मौसम यदि पशु स्वस्थ भी है तो भी आप इसमें गुड़ का बूस्ट का प्रयोग आप गर्मियों में कर सकते हैं। अलग ही आपको रिजल्ट देखने को मिलेगा। 200 सौ एम एल पर डे के अनुसार आप अपने पशुओं को पिला दें। डायरेक्ट भी आप दे सकते हैं, कोई भी बाण दाना मिश्रण दे रहे हैं उसमें दे सकते हैं, पानी में घोल करके भी पिला सकते हैं। कहने का मतलब है किसी भी तरीके से पिलाएं, सभी तरह की दिक्कतों का समाधान आपके पशु में ये कर देंगी। यदि आपको और भी अच्छा रिजल्ट लेना है, इससे क्या है कि पशु में एक तो दूध की मात्रा डाउन भी नहीं होगी, दूध वैसा का वैसा पशु का बना रहेगा गर्मियों में, साथ में पशु में गर्मियों में होने वाले अन्य रोग हैं उनसे भी आप अपने पशुओं को आसानी से इस तरीके से बचा सकते हैं। कोई भी साइड इफेक्ट आपके पशु में देखने को नहीं मिलेगा। तो जो मैंने दो तरीके बताए, चाहे आपका पशु प्रेग्नेंट हो नॉन हो, सभी तरह के पशुओं के लिए सेफ है। तो ये जो गर्मी का मौसम चल रहा है उसमें एक तो गर्मी का ध्यान रखें, साथ में आप अपने पशु को ये देते रहें अच्छा बेटर और पशु के लिए हेल्दी रखना और पशुओं के बिना किसी साइड इफेक्ट अच्छा रिजल्ट लेना चाहते हैं तो, तो वीडियो जितना हो सकता है शेयर करें। इसी तरह से वीडियो आप देखते रहें, इसी तरह से आप मेरे को प्यार देते रहें। थैंक्स, धन्यवाद।